सीरियल नामकरण में बुरिश्यका मैता नहीं बलकि अधिती राठोर वही फाइनल अउनी का किर्दार निभाने के लिए सीरियल नामकरण में लीब के बाग की कास को लेकर काफी कण्फ्यूजन चल रहा है कि आखिर अउनी का रोल कौन निभाएगा कभी व्रिशिका मैता का नाम सामने आता है तो कभी पारूल बेंगुलेकर का लेकिन अब फाइनल खबर आई है कि इन लोगों में से कोई नहीं है जो अवनी का किरदार निभाते हुए नजर आएगा अदिती राठोर को मेकर्स ने फाइनल किया है अवनी के किरदार के लिए अदिती ने इससे पहले कुमकुम भाग और एक दूजे के वास्ते जैसे शो में काम किया है और लोगों ने उनकी एक्टिक को पहले से ही काफी सरा आ है इससे पहले वो एक दूजे के वास्ते में निकिता अदत्ता की छोटी बहन का किरदार ने बाते नजर आई थी शो की बाकी की कास जो अब तक फाइनल हुई है वो है गौतम विज अली के किरदार के लिए नली नी नेगी प्ले करेंगे रिया का किरदार शो में फिलहाल तो अवनी अपने भाई अमान को लेकर दयावन्ती से भागी हुई है लेकिन दयावन्ती ने फिर से अपनी चाल चलकर उसको पकड़ लिया है आशीश भी अवनी के खिलाफ हो चुका है क्योंकि दयावन्ती ने आशीश के दिमाग में ये भरा है कि आवनी नहीं अपनी मा आशा का खून किया है अब देखते हैं कि ये कहानी आगे क्या मोड लेती है और लीप के बाद कहानी में क्या ने ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं सीरिल नामकरण में ब्रिशिका महता नहीं बल्कि अदिती राठोर हुई फाइनल अवनी का किरदार निभाने के लिए सीरिल नामकरण में लीप के बाद की कास को लेकर काफी कन्फ्यूजन चल रहा है कि आखिर अवनी का रोल कौन निभाएगा कभी ब्रिशिका महता का नाम सामने आता है तो कभी पारूल बेंगु लेकर का लेकिन अब फाइनल खबर आई है कि इन लोगों में से कोई नहीं है जो अवनी का किरदार निभाते हुए नजर आएगा अदिती राठोर को मेकर्स ने फाइनल किया है अवनी के किरदार के लिए अदिती ने इससे पहले कुमकुम भाग और एक दूजे के वास्ते जैसे शो में काम किया है और लोगों ने उनकी अक्टिंग को पहले से ही काफी सरा आ है इससे पहले वो एक दूजे के वास्ते में निकिता अदत्ता की छोटी वहन का किरदार ने बाते नजर आई दी शो की बाकी की कास जो अब तक फाइनल हुई है वो है गौतम विज अली के किरदार के लिए नली नी नेगी प्ले करेंगे रिया का किरदार शो में फिलहाल तो अवनी अपने भाई अमान को लेकर दयावन्ती से भागी हुई है लेकिन दयावन्ती ने फिर से अपनी चाल चलकर उसको पकड़ लिया है आशीश भी अवनी के खिलाफ हो चुका है क्योंकि दयावन्ती ने आशीश के दिमाग में ये भरा है कि आवनी नहीं अपनी मा आशा का खून किया है अब देखते हैं कि ये कहानी आगे क्या मोड लेती है और लीप के बाद कहानी में क्या ने ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं